हेलो प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का एक नए चैप्टर में जिसका नाम है Mathematical Reasoning. 11th क्लास का चैप्टर है ये, और मेंस के एग्ज़ाम, मेंस के एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है। बहुत ही ज़्यादा इजी है समझना है इसको, काफ़ी छोटा चैप्टर है, दो से तीन लेक्चर में ख़त्म कर लेंगे इसको हम लोग, आधे आधे घंटे या चालीस चालीस मिनट के दो तीन लेक्चर लगेंगे इसमें। और एडवांस में तो पूछा नहीं जाता है ये, सिर्फ और सिर्फ मेंस के सिलेबस में है। और पीछे कुछ सालों का पेपर अगर एनालाइज करें हम लोग जेईई मेंस का, तो ऑन एन एवरेज हर एक क्वेश्चन पेपर में एक क्वेश्चन Mathematical Reasoning का होता ही है। ओके, तो ये इसकी इम्पोर्टेंस है। छोटा और आसान चैप्टर है और आराम से चार या चार नंबर हम लोग इसमें कंसिडर कर सकते हैं इसका, ठीक है। तो given the importance of this chapter, let's start without wasting any time. सबसे पहली चीज़ जो हम सीखने वाले हैं इस वाले चैप्टर में, उसका नाम है मैथमेटिकल स्टेटमेंट। किसको बोलते हैं, या मैथमेटिकल स्टेटमेंट ना बोल के उसको हम लोग सिंपली स्टेटमेंट भी बोलेंगे। ओके, जब मैं बात करूंगा स्टेटमेंट की तो वो मैथमेटिकल स्टेटमेंट की ही बात की जाएगी, ठीक है। अब ऐसा स्टेटमेंट जिसकी ट्रूथ वैल्यू में कोई किसी प्रकार का कोई कन्फ्यूजन ना हो, वह तो वो या तो हमेशा सही हो या गलत हो, ठीक है, किसी भी प्रकार का कोई डाउट ना हो, इस तरीके के स्टेट, अ, सेंटेंसेस जो होते हैं उनको, उनको स्टेटमेंट बोला गया है। तो ये डेफिनेशन लिखी है इसमें, क्या बोल रहे हैं, जैसे एग्जांपल मान लो मैंने लिया कि से Lahore is the capital of Pakistan, ठीक है। तो ये एक स्टेटमेंट लिखा मैंने सिंपल सा, अ, एक स्टेटमेंट लिखा है, सॉरी हाँ एक सेंटेंस लिखा है। अब कोई भी ये बता सकता है कि ये जो सेंटेंस है इसकी ट्रूथ वैल्यू क्या है, तो ये फॉल्स है, इसमें किसी प्रकार का कोई कन्फ्यूजन नहीं है, ठीक है ना। कोई भी, अ, जो भी लर्नेड आदमी होगा वो यही बोलेगा कि ये स्टेटमेंट गलत है क्योंकि पाकिस्तान की राजधानी तो जो है वो इस्लामाबाद है, है ना। जैसे मान लो मैंने दूसरा कोई एग्जांपल लिया, root two is an irrational number, okay, तो कोई भी ये बता सकता है कि हाँ ये स्टेटमेंट जो है ये ट्रू है, इसमें किसी प्रकार का कोई कन्फ्यूजन नहीं है, तो ये मैथमेटिकल स्टेटमेंट कहलाया। सेकंड वाला भी मैथमेटिकल स्टेटमेंट कहलाया। फिर मान लो मैंने पूछा, आ, एक स्टेटमेंट लिखा मैंने, वेयर आर यू गोइंग, तुम कहाँ जा रहे हो, इंटेरोगेटिव स्टेटमेंट है, है ना।
क्या ये बताना पॉसिबल है इसमें कि ये स्टेटमेंट सही है या गलत है? ये नहीं बता सकते हम लोग, तो इसलिए इस वाले सेंटेंस को हम लोग मैथमेटिकल स्टेटमेंट नहीं बोलेंगे। तो फिर सिंपली हमने बात की, एक ऐसा सेंटेंस जो या तो सही हो जाए या गलत हो जाए, उसमें किसी प्रकार का कोई डाउट ना हो, वो कहलाता है स्टेटमेंट या फिर मैथमेटिकल स्टेटमेंट। ओके, तो ये तीन एग्जाम्पल नोट कर लिए हमने। तो अगर ऐसे मैं बात करूं जैसे एक्सक्लेमेटरी स्टेटमेंट होता है या इंटेरोगेटिव स्टेटमेंट होता है या इम्पेरेटिव स्टेटमेंट होता है, है ना। एक्सक्लेमेटरी जिसमें हम लोग एक्सक्लेमेशन का यूज करते हैं, इंटेरोगेटिव जिसमें क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इम्पेरेटिव जिसमें कोई कमांड दिया जाता है, इस तरीके के स्टेटमेंट्स या सेंटेंसेस जो हैं वो स्टेटमेंट्स नहीं कहलाते हैं। These are not statements. Okay, I hope clear है सब। ओके, तो ये तो बात हो गई मैथमेटिकल स्टेटमेंट या स्टेटमेंट किसको कहते हैं, जिसमें किसी प्रकार का उसकी ट्रूथ वैल्यू, उसकी सत्यता के बारे में किसी प्रकार का कोई संदेह नहीं होना चाहिए। ठीक, अब बात करते हैं सिंपल स्टेटमेंट क्या होगा। सिंपल स्टेटमेंट, ऐसा सिंपल स्टेटमेंट जिसकी ट्रूथ वैल्यू किसी अन्य, किसी दूसरे स्टेटमेंट के ऊपर डिपेंड ना करे, है ना। जैसे अगर मैंने बोला कि सेट ऑफ नेचुरल नंबर्स, मान लो मैंने लिखा set of natural numbers is a finite set. Okay, I hope set वाले चैप्टर में आपने ये फाइनाइट सेट क्या होता है, इन्फानाइट सेट क्या होता है, ये पढ़ा होगा। तो मैंने ये बोला कि सेट ऑफ नेचुरल नंबर जो है वो एक फाइनाइट सेट है। ऑब्वियसली सबको पता है कि ये वाला स्टेटमेंट क्या है, गलत है, इसमें किसी प्रकार का कोई कंफ्यूजन नहीं है। ओके, तो ये अब इसकी जो ट्रुथ वैल्यू है वो किसी दूसरे स्टेटमेंट के ऊपर डिपेंड नहीं कर रही है, इसीलिए ये सिंपल स्टेटमेंट कहलाया। ठीक है, सिंपल स्टेटमेंट्स को जनरली हम लोग P Q R small letter से डिनोट करेंगे इस वाले चैप्टर में। ठीक है, जैसे मान लो मैंने बोला root five is an irrational number. ठीक, तो ये भी एक स्टेटमेंट है क्योंकि ये ऑलवेज ट्रू है, किसी प्रकार का कोई डाउट नहीं है, और इसकी जो ट्रूथ वैल्यू है वो किसी दूसरे स्टेटमेंट के ऊपर डिपेंड नहीं कर रही है, इसलिए ये भी एक सिंपल स्टेटमेंट हुआ। The next thing is compound statement. किसको बोलेंगे? कंपाउंड स्टेटमेंट, एक वर्ड आया मेरे पास कंपाउंड, तो ये तो देखो इसके नाम से ही क्लियर हो रहा है, है ना। कंपाउंड स्टेटमेंट ऐसा स्टेटमेंट होगा जो दो या दो से ज़्यादा सिंपल स्टेटमेंट्स को मिला के बनाया गया होगा। ठीक है, दो या दो से ज़्यादा सिंपल स्टेटमेंट्स को कंबाइन करके जब एक पूरा स्टेटमेंट बनेगा वो कहलाएगा कंपाउंड, कंपाउंड स्टेटमेंट। ये जो सिंपल स्टेटमेंट्स का यूज करके ये जिन सिंपल स्टेटमेंट का यूज करके कंपाउंड स्टेटमेंट बना है ये कहलाते हैं सब स्टेटमेंट्स। इनका एक अलग नाम दे दिया, ये सब स्टेटमेंट्स कहलाते हैं। तो सब स्टेटमेंट्स का यूज करके एक कंपाउंड स्टेटमेंट बनता है। जैसे अगर एग्जांपल की बात करें तो <clears throat> मान लो मैंने लिखा if x is not divisible by two then x is an odd number. Okay, अब ध्यान से देखो तो ये एक स्टेटमेंट नहीं है, एक से ज़्यादा स्टेटमेंट का यूज किया गया है। पहला स्टेटमेंट है, पहला स्टेटमेंट ये है x is not divisible by two, दूसरा स्टेटमेंट है x is an odd number. इन दोनों को हमने इफ़ और then का यूज करके कंबाइन किया है। तो ये जो दो स्टेटमेंट हुए छोटे छोटे, कौन से, x is not divisible by two और दूसरा x is an odd number, ये कहलाए सब स्टेटमेंट्स। और इन सब स्टेटमेंट्स को कंबाइन करके इफ़ और then की हेल्प से हमने एक कंपाउंड स्टेटमेंट बना लिया। ठीक है, अब कंपाउंड स्टेटमेंट की जो ट्रुथ वैल्यू होगी, इसकी जो सत्यता होगी, इसका सही होना गलत होना, ये उसके सब स्टेटमेंट्स की ट्रुथ वैल्यू के ऊपर डिपेंड करेगी। ठीक, अच्छा, अब ये जिन वर्ड्स का यूज करके हम लोग सब स्टेटमेंट्स को ज्वाइन करते हैं, कंबाइन करते हैं, उनको क्या कहा जाता है? तो ये लिख लिया हमने, द वर्ड्स या फिर phrases which are used to combine, combine sub statements are called, are called logical connectives. जैसे ऊपर जो एग्जांपल मैंने नोट किया जिसमें इफ़ और then का यूज हुआ, तो ये इफ़ और then एक लॉजिकल कनेक्टिव है। इस तरीके के कुछ और भी कनेक्टिव्स होते हैं जिनका यूज करके हम लोग दो या दो से अधिक, दो या दो से ज़्यादा सिंपल स्टेटमेंट्स को कंबाइन करके कंपाउंड स्टेटमेंट बनाते हैं। ओके, तो प्राइमरली अपने को पांच तरीके के लॉजिकल कनेक्टिव्स पढ़ने हैं। ओके, तो आज मैं इनको नोट कर लेता हूँ। मान लो मैंने यहाँ सीरियल नंबर लिख दिया।
ठीक है, फिर यहाँ मैंने कनेक्टिव्स लिख दिए। कनेक्टिव्स बोलें या लॉजिकल कनेक्टिव्स बोलें एक ही बात है। ओके, उसका सिंबल कैसा होगा, उसका नाम क्या होगा और किस तरीके से उसका यूज करेंगे हम लोग। ओके, तो प्राइमरली मेरे पास पांच कनेक्टिव्स हैं। ओके, पहला कनेक्टिव है और, और का सिंबल होगा ऐसे स्मॉल we जैसा, और और को हम लोग बोलते हैं डिसजंक्शन, कनेक्टिव का नाम है ये। ओके, कैसे यूज होता है, तो अगर मान लो कि दो मेरे पास सिंपल स्टेटमेंट है, एक है पी एक है क्यू। मैंने पहले बताया था जनरली पी क्यू आर से सिंपल स्टेटमेंट को डिनोट किया जाता है। तो पी और क्यू के बीच में जब ऐसे वी वाला साइन लगा दिया तो ये हो गया पी और क्यू। ओके, अगला कनेक्टिव है मेरा एंड, इन्वर्टेड we, और इसका नाम होता है कंजंक्शन। कंजंक्शन कैसे यूज करेंगे, पी एंड क्यू, ये हो गया। नेक्स्ट है not, not का सिंबल इस तरीके से, नाम इसका क्या होता है, निगेशन। ठीक, कोई सिंपल स्टेटमेंट पी है उसके सामने ऐसा निगेशन का साइन लग गया। फिर नेक्स्ट आता है if then. Okay, क्या सिंबल है इसका, सिंगल साइडेड एरो। नाम क्या है इसका, नाम है इसका इम्प्लीकेशन, इम्प्लीकेशन या फिर कंडीशनल, ये इसका नाम हो गया। कैसे यूज करेंगे, पी और क्यू के बीच में ऐसा एरो लगा है तो इसको बोलेंगे if P then Q. Okay, और आखिरी है if and only if, जिसको हम लोग I double F करके भी लिखते हैं ऐसे। ओके, क्या सिंबल है इसका, डबल साइडेड एरो। इसका नाम क्या है, डबल इम्प्लीकेशन, डबल इम्प्लीकेशन या बाई कंडीशनल। बाई कंडीशनल यूज कैसे करेंगे, P double sided arrow Q. तो ये कुछ लॉजिकल कनेक्टिव्स हैं। ठीक, अभी तक हमने पढ़ा मैथमेटिकल स्टेटमेंट किसको बोलते हैं, सिंपल स्टेटमेंट क्या होता है, कंपाउंड स्टेटमेंट क्या होता है, क्या-क्या कनेक्टिव्स यूज होते हैं दो या दो से ज़्यादा सिंपल स्टेटमेंट्स को कंबाइन करके कंपाउंड स्टेटमेंट बनाने के लिए। अगली चीज़ जो पढ़नी है वो है ट्रुथ टेबल।
ट्रूथ टेबल बेसिकली एक ऐसा टेबल है जो हमें कंपाउंड स्टेटमेंट और उस कंपाउंड स्टेटमेंट के जो सब स्टेटमेंट्स हैं इनकी ट्रूथ वैल्यू को रिलेट करता है। मतलब सब स्टेटमेंट की ट्रूथ वैल्यू के हिसाब से पूरे पूरे कंपाउंड स्टेटमेंट का ट्रूथ वैल्यू किस प्रकार से चेंज होगा, इस बात को एक टेबल में लिख देना कहलाता है ट्रूथ टेबल। ठीक, तो <clears throat> जैसे अगर एग्जांपल से समझे, जैसे मान लो मैंने बोला Rohit is a student and hard working. ठीक, तो इसमें दो स्टेटमेंट मैंने कंसिडर किया, एक है रोहित इज ए स्टूडेंट। ठीक है, अगर मैं इसके सब स्टेटमेंट्स की बात करूं तो एक स्टेटमेंट ये हो गया रोहित इज ए स्टूडेंट और दूसरा सब स्टेटमेंट ये हो गया रोहित इज हार्ड वर्किंग। ठीक, सही बात। अब बीच में कौन सा कनेक्टिव यूज हुआ, एंड, मतलब कि ये जो स्टेटमेंट लिखा है ये लिखा है पी एंड क्यू। ठीक, अब पी का क्यू का सही होना या ना होना ये इस पूरे पूरे कंपाउंड स्टेटमेंट का सही या गलत होना डिसाइड करेगा। सही है, कैसे? जैसे <clears throat> रोहित मान लो स्टूडेंट है ही नहीं, है ना, रोहित मान लो रिक्शा चलाता है, स्टूडेंट नहीं है, और फिर हम ये बोल रहे हैं कि Rohit is a student and hard working. मान लो कि रोहित रिक्शा चलाता है और हार्ड वर्किंग है लेकिन वो स्टूडेंट नहीं है, तो ये पूरा पूरा जो स्टेटमेंट लिखा है Rohit is a student and hard working, ये सही होगा या गलत? ये गलत होगा ऑब्वियसली, है ना। तो इस पूरे स्टेटमेंट का सही होना गलत होना ये इसके सब स्टेटमेंट्स के ट्रूथ पे, ट्रूथ वैल्यू पे डिपेंड करता है। इसी बात को एक टेबल में लिखना ये ट्रूथ टेबल कहलाएगा। ओके, तो आ जाओ ट्रूथ टेबल लिखते हैं हम लोग। ठीक है, ट्रूथ टेबल बनाने के लिए मैं एक टेबल ऐसा क्रिएट कर ले रहा हूँ। मान लो सब स्टेटमेंट पी और क्यू दो सब स्टेटमेंट हैं। पहला जो ट्रूथ टेबल मैं बनाऊंगा पी और क्यू के लिए, ठीक है, पी और क्यू जिसको डिसजंक्शन भी बोलते हैं। अगला जो होगा वो पी एंड क्यू के लिए होगा। नेक्स्ट होगा निगेशन पी के लिए, निगेशन पी तो बहुत ही ईजी हो जाएगा। फिर नेक्स्ट होगा पी इम्प्लाइज क्यू के लिए, या इफ पी देन क्यू भी इसको रीड करते हैं हम लोग। और आखिरी में पी बाई कंडीशनल या पी डबल इम्प्लीकेशन क्यू, जिसको हम लोग इफ एंड ओनली इफ भी बोलते हैं। ओके, तो ठीक है भैया, आज स्टार्ट करते हैं। अब पी जो है वो या तो पी सही है क्यू भी सही है, या ऐसा हो सकता है कि पी सही हो क्यू फॉल्स हो, या फिर पी फॉल्स हो जाए क्यू ट्रू हो जाए, या फिर दोनों फॉल्स हो जाएँ। ये चार ही केस बनेंगे, एक दो तीन और चार, सही है। तो इन सब के लिए बाकी सारे स्टेटमेंट का ट्रूथ टेबल बनाना मुझे। अब एक चीज़ मैं एक काम करता हूँ, वन फॉर टी लिख लेता हूँ और जीरो फॉर फॉल्स लिख लेता हूँ, ताकि मुझे बार बार टी और एफ ना लिखना पड़े, क्योंकि वन और जीरो लिखना मेरे लिए ईजी है ज़्यादा। ठीक, तो मैंने लिखा one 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 zero zero one zero zero, one माने ट्रू, जीरो माने फॉल्स। अब पहला आ गया और, तो पी और क्यू, पी क्यू में से कोई भी एक अगर सही हो जाए, कम से कम एक भी, है ना, तो यहाँ तो दोनों सही है, तो ये पूरा स्टेटमेंट सही माना जाएगा। पी सही है क्यू गलत है तब भी पी और क्यू सही होगा, पी गलत है क्यू सही है तब भी ये सही होगा। जब दोनों गलत हों तभी पी और क्यू वाला स्टेटमेंट गलत होगा। ठीक, नेक्स्ट है एंड। एंड के लिए आपको पता है दोनों सब स्टेटमेंट का सही होना जरूरी है, है ना। जैसे ऊपर मैंने एक पहले एग्जांपल लिखा था कि Rohit is a student and hard working, तो इस पूरे स्टेटमेंट को सही होने के लिए रोहित का स्टूडेंट होना as well as hard working होना दोनों ही ज़रूरी है। ठीक, तो अगर पी और क्यू दोनों ट्रू हैं तो पी एंड क्यू ट्रू होगा, बाकी हर केस में ये फॉल्स हो जाएगा। निगेशन पी का मतलब पी का उल्टा, तो अगर पी वन है तो उसका निगेशन जीरो होगा, और पी अगर जीरो है तो उसका निगेशन वन हो जाएगा। ठीक, ये यहाँ तक तो बहुत ही सिंपल है। एंड हो गया और हो गया, आखिरी जो दो हैं इनको अलग से समझने की ज़रूरत है। अब पी एम्प्लॉयज क्यू, इसको मैं अलग से लिख लेता हूँ, इसको और क्या रीड करते हैं हम लोग, इफ पी देन क्यू ऐसे भी रीड करते हैं, या फिर पी इम्प्लाइज क्यू ऐसे भी रीड करते हैं। ठीक है, जैसे मान लो मैंने एक स्टेटमेंट लिखा, स्टेटमेंट है इफ या if Raju is a student then he will go to school. ये एक स्टेटमेंट है। इसके कंपोनेंट स्टेटमेंट या सब स्टेटमेंट क्या क्या है? Ramu, Ramu is a student, sorry, and Ramu will go to school. ये दो सब स्टेटमेंट को इफ और देन लगा के कंबाइन किया, ठीक है। तो मान लो मैं ये बोल रहा हूँ कि अगर रामू विद्यार्थी है तो वो विद्यालय जाएगा। अब चलो इसके सही गलत होने की बात करते हैं। चलो मान लेते हैं कि रामू स्टूडेंट है और वो विद्यालय जा, जा भी रहा है, तो ये पूरा पूरा स्टेटमेंट जो मैं बोल रहा हूँ ये सही है, ठीक है। तो अगर मैं इसको पी बोलूँ और ये he will go to school इसको क्यू बोलूँ, तो पी अगर सही है क्यू भी सही है, ओके। तो ये जो पी एम्प्लॉइज क्यू है ये भी ठीक है, ओके। फिर अगर मैंने बोला, मान लो ऐसा कंडीशन है कि रामू स्टूडेंट तो है लेकिन वो विद्यालय नहीं जा रहा है, तो फिर मैंने क्या बोला था, मैंने ये बोला था कि रामू अगर विद्यार्थी है तो वो विद्यालय जाएगा, लेकिन रामू विद्यार्थी तो है और वो विद्यालय नहीं जा रहा, तो फिर ये मेरा जो स्टेटमेंट है कि वो विद्यार्थी है तो स्कूल जाएगा, विद्यालय जाएगा, ये मेरा स्टेटमेंट जो है वो गलत है, ठीक। अब और क्या कंडीशन हो सकता है कि रामू स्टूडेंट ही ना हो, राजू सॉरी स्टूडेंट ही ना हो। अब देखो जब वो स्टूडेंट ही नहीं है तो मैंने क्या बोला था कि अगर वो स्टूडेंट है तब विद्यालय जाएगा, अगर वो स्टूडेंट नहीं है तो उसके बारे में मैंने कुछ क्लेम ही नहीं किया, वो क्या करेगा क्या नहीं करेगा। बात समझ में आ रहा है? तो अगर राम, राजू स्टूडेंट नहीं है, ठीक है, तो फिर चाहे वो विद्यालय जाए या ना जाए, इन दोनों ही केस में मैं गलत नहीं होऊँगा। अगर मैं ये बोल रहा हूँ कि रामू अगर विद्यार्थी है तो वो स्कूल जाएगा, तो मैंने तो क्लेम ये किया ना कि अगर वो विद्यार्थी है तब, नहीं है तो क्या करेगा इसके बारे में तो मैंने कुछ क्लेम किया नहीं, तो फिर कोई भी मुझे गलत साबित नहीं कर सकता है। मैं गलत एक ही कंडीशन में हो सकता हूँ कि रामू स्टूडेंट तो है लेकिन वो विद्यालय या स्कूल नहीं जा रहा है, ठीक। तो अगर ये एक्सप्लेनेशन तुम्हें समझ आया तो अब इसको याद कैसे रखना है कि ये जो कंडीशनल स्टेटमेंट है, इम्प्लीकेशन है, ये गलत एक ही कंडीशन में होगा। मतलब P implies Q की अगर मैं बात करूं तो ये फॉल्स एक ही कंडीशन में होगा जब P सही हो और Q false हो। इस केस में ये फॉल्स होगा, बाकी हमेशा ट्रू रहेगा, ठीक। तो अब ये सारा मैं कुछ हटा के बस ये एक लाइन लिख लेता हूँ यहाँ पे, P implies Q is false only when P is true Q is false. इसी कंडीशन में ये गलत होगा, बाकी हमेशा सही होगा। ठीक, तो एक तो ये बात याद रख लेनी है। और आखिरी है डबल इम्प्लीकेशन। डबल इम्प्लीकेशन का मतलब P implies, इसका मतलब हुआ जैसे एक साइड इम्प्लीकेशन, इसका मतलब होता है P implies Q और इसका मतलब होता है Q implies P। ठीक है, अगर कहीं पे दोनों साइड से एरो लगा है तो मतलब इसमें P implies Q भी है और Q implies P, ये दोनों चीज़ें हैं इसमें। ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ, अगर मैं ये अलग से लिखूं P double implication Q के लिए, तो इसका मतलब होता है P implies Q and Q implies P। ठीक, तो चलो इसका ट्रूथ टेबल मैं अलग से बना लेता हूँ। इधर ये P का कॉलम हो गया, ये Q का हो गया, P implies Q का हो गया, ये Q implies P का हो गया, और ये हो गया अपना P Q, P implies Q, Q implies P, और ये दोनों मतलब ये चीज़। ठीक है भाई, one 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 zero zero one zero zero, यही चार पॉसिबिलिटी हो सकता है। अभी अभी हमने पढ़ा कि ये P implies Q वाला स्टेटमेंट ये गलत तभी होगा जब P सही हो Q गलत हो, इसके अलावा तो हमेशा सही होगा ये। Q implies P गलत कब होगा, जब Q सही P गलत। तो देखो कहाँ पे ऐसा लिखा है, यहाँ पे Q सही P गलत, तो यहाँ जीरो हो गया, बाकी हर जगह पे वन। अब हमें क्या लेना है, इस वाले कॉलम का और इस वाले कॉलम का, इन दो कॉलम्स का मुझे इंटरसेक्शन लेना है। ठीक है, तो बस इन पे फोकस करेंगे। इंटरसेक्शन मतलब कि एंड की बात कर रहा हूँ मैं। ठीक है, तो एंड में तो आपको पता है भैया, जब दोनों जगह पे वन वन लिखा रहेगा तभी वो सही होगा, अदरवाइज तो वो गलत होगा। तो ये ट्रूथ टेबल ये हो गया इसका। कैसे याद रखेंगे, देखो ट्रूथ वैल्यू अगर तुम गौर करो यहाँ पे, तो जब P और Q दोनों का ट्रूथ वैल्यू एक जैसा है, मतलब P और Q दोनों सही हैं तब ये सही है, P और Q दोनों गलत है तब भी ये सही है। तो इस तरीके से हमको याद रखना है ऐसे कि P double implication Q is true only when Both P and Q have same truth value. मतलब दोनों सही तो सही हो गया, दोनों गलत तो भी सही हो गया, अदरवाइज गलत हो गया। तो इसको मैं यहाँ फिल कर देता हूँ। देखो पहले कॉलम में, पहले रो में देखो P और Q दोनों वन वन है तो यहाँ भी वन हो गया, और चौथे रो में अगर देखें तो जीरो जीरो यहाँ भी वन हो गया, बाकी गलत। तो ये जो है हमारा ट्रुथ टेबल हो गया। ट्रुथ टेबल याद रखना है, देखो याद रखना बहुत सिंपल है, और और एंड सबको याद है, निगेशन तो बहुत ही ईजी है। जो आखिरी वाले दो हैं इम्प्लीकेशन और डबल इम्प्लीकेशन, उसमें दो स्टेटमेंट तुम्हें याद रखना है बस। इम्प्लीकेशन के लिए याद रखना है कि P implication Q गलत तभी होगा जब P सही Q गलत हो, और डबल इम्प्लीकेशन में क्या याद रखना है कि जब दोनों ही सही हो या दोनों ही गलत हो P और Q, तो P double implication true हो जाएगा, अदरवाइज गलत हो जाएगा। ठीक, ये इसके ट्रुथ टेबल की बात हो गई। अच्छा, अब आ जाते हैं लॉजिकल इक्विवेलेंस के ऊपर। दो कंपाउंड स्टेटमेंट्स को लॉजिकली इक्विवेलेंट कैसे बोलेंगे या कब बोलेंगे। तो दो कंपाउंड स्टेटमेंट्स लॉजिकली इक्विवेलेंट तभी कहलाएंगे जब उन दोनों का ट्रुथ टेबल एग्जैक्टली सेम बने। ठीक है, अगर लिखूं मैं इसको टू कंपाउंड स्टेटमेंट, मान लो पहला compound statement P Q R इस तरीके के सिंपल स्टेटमेंट से बना है, दूसरा कंपाउंड स्टेटमेंट भी पी क्यू आर इस तरीके के कंपाउंड स्टेटमेंट से बना है। ठीक है, तो उनको लॉजिकली इक्विवेलेंट या लॉजिकली इक्विवेलेंट ना बोल के सिंपल हम लोग इक्विवेलेंट भी कई बार बोल लेते हैं। तब बोलेंगे जब they have same truth value for all possibility. ठीक है, सिंबल कैसा यूज होता है, ऐसा तीन बार इक्वल टू का साइन है, एक और हॉरिजॉन्टल बार बना दो, तो ये साइन हो गया लॉजिकली इक्विवेलेंट का। एग्जाम्पल से समझो और समझ आएगा। पहला एग्जाम्पल मैंने ये लिया है कि ये P implication Q और निगेशन P और Q ये दोनों लॉजिकली इक्विवेलेंट है। कैसे इस बात को देखेंगे हम लोग, ट्रूथ टेबल बना लेते हैं दोनों का। ठीक है, मान लो ये P हो गया, Q हो गया, यहाँ निगेशन P चाहिए अपने को, और क्या चाहिए, P implies Q चाहिए, और निगेशन P और Q चाहिए।
ठीक, one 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 zero zero one zero zero, ठीक है। निगेशन पी तो बहुत ईजी है यार, पी का उल्टा कर दिया, वन की जगह जीरो, जीरो की जगह वन। पी इम्प्लाइज क्यू, ये भी बहुत ईजी है, ये जीरो तभी होगा, सिर्फ इस केस में जीरो होगा जब पी क्या हो वन और क्यू जीरो, बाकी तो हमेशा वन। फिर आखिरी में निगेशन पी और क्यू का आर लेना है, तो निगेशन पी पे फोकस करो और क्यू पे फोकस करो, इनका और लेना है। तो और में तो आपको पता है दोनों स्टेटमेंट में से कोई सा भी एक ट्रू हो जाए तो ट्रू हो जाएगा। तो यहाँ वन, यहाँ जीरो, यहाँ वन, यहाँ वन। अब तुम देखो भैया इनको कंपेयर करो पी एंड क्यू की सारी पॉसिबिलिटी के लिए, for all possibility of P and Q, इनका जो ट्रूथ वैल्यू है किसका किसका, पी इम्प्लाइज क्यू का और निगेशन पी और क्यू का वो सेम है, इसका मतलब कि ये लॉजिकली इक्विवेलेंट हो गए। ठीक है, तो कभी क्वेश्चन ऐसा पूछा जाएगा कि दो स्टेटमेंट दिए रहेंगे, पता करना होगा कि लॉजिकली इक्विवेलेंट है या नहीं, तो ट्रूथ टेबल बना लो। अच्छा, अभी किसी को लग रहा होगा कि ये ट्रूथ टेबल बनाना तो बहुत ही काफ़ी मुश्किल काम है, तो नहीं भैया, अभी बना के देखना क्वेश्चन करके, है ना। मेंस की बात करें तो दो मिनट में लगभग एक क्वेश्चन करना होता है, और ट्रूथ टेबल किसी भी तरीके के क्वेश्चन में बनाने में हार्डली एक मिनट या उससे भी कम टाइम लगेगा, तो एक मिनट के अंदर अंदर तुम्हारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। दूसरे क्वेश्चन की बात करते हैं। अच्छा, दूसरे क्वेश्चन में मैंने बोला कि पी डबल इम्प्लीकेशन क्यू, ये P implies Q and Q implies P, एक ही बात है, ये हमने पहले भी देखा था यहाँ पे, यहाँ देख लो, ठीक है। तो उसी का एग्जाम्पल है ये, ऑलरेडी लिखा हुआ है हम लोग को कि जो डबल इम्प्लीकेशन है P both side arrow Q किसके इक्विवेलेंट होता है, P implies Q and Q implies P के। ठीक, तो ये तो बात हो गई ट्रूथ टेबल की। अब आज कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे पहला एग्जाम्पल है, मुझे ट्रू और फॉल्स बताना है हर एक स्टेटमेंट के बारे में, वो सही है या गलत है। पहला लिख रखा है फर्स्ट पार्ट में, P and Q is true when at least one of P and Q is true. मतलब पी और क्यू में से एक भी अगर सही हो जाए तो पी एंड क्यू सही होगा। ये तो गलत चीज़ है यार, हमें पता है कि पी एंड क्यू को सही होने के लिए दोनों का सही होना ज़रूरी है। पहला फॉल्स हो गया। सेकंड क्या लिखा है, पी इम्प्लाइज क्यू, यानी कि इफ पी देन क्यू, Is true when P is true and Q is false. गलत है ये। अभी अभी तो इतनी कितनी बार डिस्कस कर लिया हमने कि ये जो कंडीशन है P का सही हो जाना Q का गलत हो जाना, यही एकमात्र ऐसी कंडीशन है जिसमें P implies Q क्या होता है, गलत होता है। तो यहाँ तो ट्रू लिख रखा है ना, तो ओवरऑल ये स्टेटमेंट क्या हो गया, गलत। नेक्स्ट क्या है, P double implication Q, या जिसको दूसरे और शब्दों में कैसे रीड करते हैं, P if and only if Q is true only when both P and Q are true. बोल रहे हैं इस, इस वाले स्टेटमेंट में बोला जा रहा है कि जब P और Q दोनों सही होंगे सिर्फ तभी P double implication Q सही होगा। नहीं, ये गलत बात है। अगर P और Q दोनों गलत भी हो गए तब भी ये सही हो जाता है। तो इसका मतलब ये वाला स्टेटमेंट भी जो है फॉल्स लिखा है। और आखिरी में लिखा है निगेशन ऑफ P और Q is true only when both P and Q are false. अगर दोनों P और Q false है, ठीक है, मतलब P की जगह पे जीरो रख लो और Q की जगह पे भी जीरो रख लो, तो जीरो और जीरो और उसका निगेशन, ठीक है, जीरो और जीरो का निगेशन, हाँ, जीरो और जीरो जीरो हो गया और जीरो का निगेशन जो है वो वन आ गया, वन माने ट्रू होता है। तो ये बोल रहे हैं कि अगर P और Q दोनों फॉल्स हैं तब जो है ये वाली चीज़ सही हो जाएगी, लेकिन क्या सिर्फ तभी सही होगी, ये चेक करना है। तो देखो P और Q में से अगर एक को भी हमने वन बना दिया ना, तो उनका और जो है वो वन आ जाएगा और वन का निगेशन जो है वो जीरो आ जाएगा। तो जीरो आ गया मतलब फॉल्स आ गया ना, अपने को तो ट्रू चाहिए। तो इसका मतलब ये वाला स्टेटमेंट जो है सही लिखा हुआ है। ठीक, अगला क्वेश्चन क्या है, हम्म, अगला क्वेश्चन है इन चारों option A B C D में से कौन सा स्टेटमेंट है जो P और Q के लॉजिकली इक्विवेलेंट है। तो इसका मतलब वो ट्रूथ टेबल बना के सबका देखना पड़ेगा। अब तुम बोलोगे सर ये चारों ऑप्शन का सबका ट्रूथ टेबल बनाना पड़ेगा, बिल्कुल सबका, और सबका बनाने में हार्डली एक मिनट का समय लगेगा, बहुत अच्छे से बनाए तब भी एक मिनट का। ठीक है, तुम्हें तो एग्जाम में जल्दी जल्दी लिखना है, टेबल तो बनाना नहीं है, सिर्फ वैल्यू लिखना है। चलो मैं यहाँ पे अच्छे से बनाता हूँ उसको। <clears throat> P का कॉलम लिया मैंने, Q का कॉलम लिया, और देख लो क्या क्या चाहिए। निगेशन P चाहिए, ठीक, वो भी रख लिया। निगेशन क्यू चाहिए, वो भी रख लिया। पी और क्यू चाहिए, चलो वो भी रख लिया। फिर पहला ऑप्शन मेरा पी इम्प्लाइज निगेशन क्यू, दूसरा ऑप्शन क्या है मेरा निगेशन पी और निगेशन क्यू, तीसरा ऑप्शन क्या है मेरा निगेशन ऑफ ये चीज़ पी इम्प्लाइज निगेशन क्यू माने निगेशन ऑफ फर्स्ट ऑप्शन, ठीक। और आखिरी में लास्ट है फोर्थ ऑप्शन है मेरा negation of P and negation Q, ठीक। अब देखो कितना कम समय लगेगा इसको भरने में। One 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 zero zero one zero zero, negation P हो गया zero zero one one, negation Q हो गया zero one zero one. P और क्यू का एंड लेना है तो वन, बाकी सब में जीरो, ठीक है। फर्स्ट ऑप्शन के लिए पी पे फोकस करो और निगेशन क्यू पे फोकस करो, ठीक। पी एंड निगेशन क्यू का इम्प्लीकेशन है तो वन जीरो ये जीरो हो गया, one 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 zero zero one zero one one, ठीक है। अब सेकंड ऑप्शन के लिए निगेशन पी और निगेशन क्यू पे फोकस करो, इन दोनों का और चाहिए, और माने पता ही है तुम्हें जीरो जीरो का जीरो हो गया, बाकी सबका वन हो गया, ठीक। थर्ड ऑप्शन में पहले ऑप्शन का निगेशन ही तो लिखा है, थर्ड ऑप्शन और फर्स्ट ऑप्शन को एक बार देखो जरा, क्या बोल रहा हूँ मैं, थर्ड ऑप्शन और फर्स्ट ऑप्शन देखो एक दूसरे के निगेशन ही तो है ये। तो पहला ऑप्शन जब मैंने लिख दिया है तो तीसरा ऑप्शन तो सीधे उसका निगेशन लिख लिया, ठीक। अब देख लो यहीं से अगर चौथा नौ भी लिखें, सिंगल करेक्ट आंसर है अगर क्वेश्चन, तो यहीं से दिख गया मुझे क्या देखना था, इसके लॉजिकली इक्विवेलेंट स्टेटमेंट बताना है, तो देखो सेम तो आया ही, तो इसका मतलब थर्ड आंसर हमारा करेक्ट हो गया। फोर्थ अब तुम्हारी मर्जी है, बनाओ ना बनाओ। थर्ड क्वेश्चन क्या है भाई, थर्ड क्वेश्चन बोल रहा है इस वाले स्टेटमेंट का इक्विवेलेंट स्टेटमेंट इन चारों में से कौन सा है। अब ये ऐसे सोचना थोड़ा मुश्किल है, तो हम लोग इसको पी क्यू के फॉर्म में लिख लेंगे हमेशा। अब यहाँ पे दो स्टेटमेंट है, इसको मैंने पी बोल दिया और ये वाले स्टेटमेंट को मैंने क्यू बोल दिया, तो क्वेश्चन में जो लिखा है वो पी इम्प्लाइज क्यू लिखा है।
ठीक, P implies Q का इक्विवेलेंट इनमें से कौन सा होगा? तो अब पहला स्टेटमेंट भी P और Q के फॉर्म में अगर मैं लिखूं, सॉल्यूशन लिख रहा हूं मैं, फर्स्ट स्टेटमेंट ये वाला क्या है, ये Q है और ये क्या है, P। तो पहला स्टेटमेंट Q implies P लिखा है, क्या ये P implies Q के इक्विवेलेंट होता है? नहीं, तो ये आंसर गलत हो गया। B की बात करें, B में लिखा है, ये जो लिखा है कि P का उल्टा है, माने negation, negation P and negation Q, negation P and negation Q। चलो चेक करेंगे कि ये इम्प्लीकेशन, सॉरी इसका P implication Q का इक्विवेलेंट है या नहीं। थर्ड में क्या लिखा है, निगेशन P और Q, निगेशन P और Q लिखा है, ठीक है। और फोर्थ तो अपना नन ऑफ दीजिए। तो तुमको याद भी होगा P implies Q का, ऊपर मैंने लॉजिकली इक्विवेलेंट के एग्जांपल में ही बताया था, P implies Q का इक्विवेलेंस निगेशन P और Q होता है, ठीक है। तो अगर वो चीज़ याद है तो थर्ड ऑप्शन तुम सीधे टिक कर सकते हो, ओके। और अगर नहीं याद है तो फिर तुम क्या करोगे, ट्रूथ टेबल बनाओगे। तो मान लो तुम्हें नहीं याद है, चलो मैं ट्रूथ टेबल बना के बता देता हूँ कितना टाइम लगेगा। P बना लिया, Q बना लिया, P implies Q बना लिया, फिर पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन और तीसरा ऑप्शन बना लिया, ठीक। यह है P Q, P implies Q, इसका इक्विवेलेंट चेक करना है। फर्स्ट ऑप्शन में क्या लिखा है, Q implies P, second में लिखा है negation P and negation Q, third में निगेशन P और Q लिखा है, ठीक। कर लेते हैं भाई, One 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 zero zero one zero zero. P implies Q तो याद ही है तुम्हें, इस केस में जीरो हो गया, जब P one है Q zero है, बाकी तो हमेशा वन हो गया। Q implies P, जब Q one होगा और P zero होगा तब ये फॉल्स होगा, बाकी हर सिचुएशन में ट्रू। तो ये दोनों लॉजिकली इक्विवेलेंट हैं क्या? नहीं, पहला ऑप्शन गलत।
सेकेंड ऑप्शन की बात करें, निगेशन पी निगेशन क्यू का एंड लेना है, तो तुम्हें फर्स्ट और सेकंड कॉलम पे फोकस करना है, ठीक है। अब यही चीज़ है डायरेक्ट लिखने के लिए, निगेशन पी मान लो मैंने एक अलग से कॉलम नहीं लिखा है तो हम डायरेक्टली निगेशन कर भी तो सकते हैं, है ना। तो वैसे करके देख लो, पहले रो में जीरो और जीरो का एंड जीरो हो गया, यहाँ जीरो और वन का एंड वो भी जीरो हो गया। थर्ड में बात करें तो वन और जीरो, मैं डायरेक्ट निगेशन कर रहा हूँ पी का और क्यू का, तो पी का निगेशन वन, क्यू का निगेशन जीरो, ठीक है। थर्ड कॉलम की बात हो रही है, तो ये भी जीरो आया। और आखिरी में फोर्थ ऑप्शन में वन और वन का एंड जो है वन आ जाएगा। क्या पहला और दूसरा ऑप्शन इक्विवेलेंट है क्या? नहीं। अब थर्ड ऑप्शन देख लेते हैं, निगेशन पी, चलो अब लिख लेते हैं निगेशन पी यहाँ पे जीरो जीरो वन वन, तो निगेशन पी का और किसका, क्यू का और लेना है, जीरो वन का और वन, जीरो जीरो का जीरो, वन जीरो का वन, वन जीरो का वन, ठीक है। तो अब देख लो, बहुत ही क्लियरली ये दिख रहा है कि थर्ड ऑप्शन जो है उसका truth table P implies Q के ट्रूथ टेबल के बिल्कुल एग्जैक्टली सेम है, तो इसका मतलब थर्ड हमारा करेक्ट आंसर हो गया, ठीक। Okay, thank you.